नमस्कार, मैं आरती कुमारी, सहायक निबंधक बिहार राज्य विधिक सेवा प्राधिकार, आप सभी का इस कार्यक्रम में स्वागत करती हूँ। यह कार्यक्रम pan India awareness outreach campaign के अंतर्गत आयोजित किया जा रहा है, जो कि विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस के शुभ अवसर पर आधारित है। जैसा कि हम जानते हैं कि चिंता हमें तनाव देती है और यह तनाव अगर ज़्यादा लंबे समय तक बनी रहे तो डिप्रेशन में तब्दील हो जाती है। तो ऐसे में Mental Health यानी कि मानसिक स्वास्थ्य के प्रति जागरूकता की बहुत ज़रूरत है। तो मानसिक समस्याओं के प्रति जागरूक बढ़ाने जागरूकता बढ़ाने के लिए हमारे बीच हैं Dr. Sachchidanand Singh, जो कि Assistant Professor हैं PMCH में और इनके पास 10 साल से भी ज़्यादा प्रैक्टिस है और वो PMCH में ये कार्यरत रहे हैं, अभी भी हैं। तो सर से निवेदन है कि आज के विषय पर अपने अनुभव से जागरूकता फैलाएं।
नमस्कार, मेरा नाम Dr. Sachchidanand Singh है और मैं मानसिक रोग विभाग PMCH Patna में Assistant Professor सहायक प्राध्यापक के पद पर कार्यरत हूँ। मैं पहले तो धन्यवाद देना चाहूँगा Bihar State Legal Services Authority का, जिन्होंने मुझे मानसिक स्वास्थ्य दिवस पर बोलने का मौका दिया। आज हम लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस। सो विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस का के मनाने का क्या तात्पर्य है, क्यों हम लोग इस दिन, दिन को मनाते हैं? सो जब भी हम इस तरह के किसी भी दिन को याद करते हैं तो इसका तात्पर्य होता है कि हम इस विषय पर लोगों का ध्यान आकर्षित करें और हमारा उद्देश्य होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा जागरूकता फैलाएं ताकि ये समाज के सभी वर्गों तक पहुंच सके, क्योंकि अभी भी मानसिक स्वास्थ्य बहुत सारे ऐसे क्षेत्र हैं जहां तक पहुंचने में दिक्कत हो रही है। तो उन लोगों के लिए ही एक जागरूकता का प्रोग्राम चलाया जा रहा है और आज हम लोग इस दिन को विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस के रूप में मना रहे हैं। तो सबसे पहले समझने का प्रयास करते हैं कि आखिर मानसिक रोग है क्या या मानसिक स्वास्थ्य क्या है, क्या दोनों एक ही है या दोनों अलग है। मानसिक स्वास्थ्य का मतलब है मानसिक मन के रूप से स्वस्थ रहना। स्वस्थ का मतलब है कि अगर हम अपनी, अपने काम को अपनी जिम्मेदारियों से निभा रहे हैं, अगर हम अपने इमोशन को कंट्रोल कर पा रहे हैं, अगर हम अपने दैनिक जीवन में छोटी-मोटी परेशानियों से लड़ पा रहे हैं और समाज में अपना योगदान दे रहे हैं, सही योगदान दे रहे हैं, तो इसका मतलब है कि हम मानसिक रूप से स्वस्थ हैं। ऐसा नहीं है कि हर व्यक्ति हर समय मानसिक रूप से स्वस्थ होता है। हमारे जीवन में उतार चढ़ाव प्रतिदिन आते हैं, हम प्रतिदिन उदास होते हैं, खुश होते हैं, चिड़चिड़े होते हैं या गुस्सा होते हैं।
तो इसका ये मतलब नहीं नहीं है कि हम बीमार हो गए हैं। तो परिस्थिति के अनुसार हम खुद को थोड़ी देर में या एक दो दिन में, चार दिन में हम खुद को ठीक कर लेते हैं। लेकिन ज़रा सोचिए, अगर ये समस्या लगातार कई दिनों तक, कुछ सप्ताह तक या कुछ महीने तक लगातार चले, अगर कोई पढ़ने वाला बच्चा है और अगर वो पढ़ाई नहीं कर पा रहा है कई दिनों तक, अगर कोई काम करने वाला व्यक्ति है और वो ठीक से काम नहीं कर पा रहा है, अगर कोई गृहिणी है और वो घर का काम ठीक से नहीं कर पा रही है, अगर कोई और पेशे में है वो अपना काम नहीं कर पा रहा है, और इसके साथ ही कुछ और लक्षण जुड़ते चले जाएं, जैसे बहुत सारे ऐसे लक्षण हैं जिनको हम रोज़ अपने जीवन में महसूस करते हैं, पर अगर ये ज़रूरत से ज़्यादा हो जाए तो हम इसे बीमारी कह सकते हैं। जैसे ठीक से नींद नहीं आना, खाने पीने की कमी, बहुत ज़्यादा गुस्सा करना या बिल्कुल उदास रहना, बिल्कुल अकेले में बैठे रहना या बेचैन हो जाना। सो इस तरह के कई सारे लक्षण हैं जिन जिनसे पता चलता है कि ये मानसिक रोग के लक्षण हैं। और अगर किसी व्यक्ति में कुछ समय तक लगातार ये लक्षण कई रूपों में मौजूद हो तो हम इसे मानसिक रोग कहते हैं और जिसकी जिसका इलाज कराने की आवश्यकता है। अब हम लोग बात करेंगे कि क्या मानसिक रोग ठीक हो सकता है या नहीं। तो मानसिक रोग ठीक होने के पहले हम ये समझ समझने का प्रयास करेंगे कि आखिर मानसिक रोग है क्या और ये किस कितने तरह का होता है और किस किस तरह का हो सकता है। तो हमारे समाज में जो सबसे ज़्यादा मानसिक बीमारी है वो है डिप्रेशन। डिप्रेशन यानी अवसाद। ज़रा सोचिए, अगर कोई व्यक्ति सही सही से काम कर रहा है, पढ़ रहा है, खा पी रहा है, अपना घर चला रहा है, लेकिन अचानक किसी कारण से, कारण कुछ भी हो सकता है जिसकी चर्चा हम बाद में करेंगे, अगर कुछ दिन से लगातार उदास रह रहा है या चिड़चिड़ा रह रहा है, किसी से बात करने का मन नहीं कर रहा है, उसे बिल्कुल थका थका हुआ महसूस कर रहा है, ठीक से नींद नहीं आती है या ठीक से खाना पीना नहीं खा पा रहा है, तो अगर एक इस तरह से एक साथ ऐसे लक्षण आए और अगर ये दो सप्ताह से अधिक हो जाए तो हम इस इस परेशानी को डिप्रेशन बोलते हैं। इसके साथ ही कभी-कभी डिप्रेशन की गंभीरता भी बढ़ जाती है, जिसमें कई व्यक्ति कुछ गलत कदम भी उठाने के लिए सोचने लग जाते हैं, जैसे सुसाइड जैसे कदम या खुद को नुकसान पहुंचाने जैसे कदम। इसको रोकने की आवश्यकता है क्योंकि इसको ठीक किया जा सकता है। दूसरी जो सबसे गंभीर समस्या आती है वो है बेचैनी। बेचैनी हर किसी को होती है। जब भी हम किसी विपरीत परिस्थिति में होते हैं तो हम बेचैन हो जाते हैं, लेकिन वो कुछ देर या कुछ दिन में ठीक हो जाता है। लेकिन ज़रा सोचिए कि अगर कोई व्यक्ति बेचैन है और जिसका कोई कारण नहीं है, वो घर बैठा है, सुरक्षित है, लेकिन उसे लग रहा है कि मैं सुरक्षित नहीं हूँ, पता नहीं मुझे क्या हो जाएगा, पता नहीं मैं क्या कर बैठूंगा, पता नहीं आ, मेरे शरीर के साथ क्या हो सकता है, पता नहीं मेरा हार्ट अटैक तो नहीं हो जाएगा मुझे। तो इस तरह की बातें अगर लगातार आ रही हैं और जिसका कोई खास वजह ना हो, तो ऐसी बीमारियों को हम लोग बेचैनी की बीमारी कहते हैं। बेचैनी की बीमारी कई प्रकार के हो सकते हैं, जैसे किसी को पैनिक अटैक, अचानक से भी इस तरह के लक्षणों का आना और अचानक से फिर ठीक हो जाना उस देर के बाद, तो इसे हम लोग पैनिक अटैक कहते हैं। किसी को हर जगह बेचैनी की बीमारी होती है, हर जगह बीमार रहते, बेचैनी महसूस होती रहती है, उसे हम लोग जनरलाइज एंग्जाइटी डिसऑर्डर बोलते हैं। तो इस तरह से कई और भी बेचैनी की परेशानियां होती हैं जिनको जो आपके अगर मानसिक रोग के कोई डॉक्टर हैं जिनसे आप संपर्क करना चाहेंगे तो वो आपको और विस्तार से बता सकेंगे। तीसरी जो सबसे तीसरी जो बड़ी समस्या है उसे हम फोबिया कहते हैं। फोबिया यानी डर। डर भी हमारे जीवन का एक हिस्सा है और हम सभी लोग कभी न कभी डरते हैं, लेकिन ये डर तब ज़्यादा गहरा हो जाता है जब उसका कोई वजह नहीं हो। जैसे कोई व्यक्ति अगर पाँचवें मंजिले पर चढ़ रहा है तो उसे पाँचवें मंजिले के छत पर से डर लगता है, जबकि चारों तरफ बाउंड्री है, गिरने का कोई भरोसा संभावना नहीं है, लेकिन फिर भी उसे डर लग रहा है। अगर कोई व्यक्ति बंद कमरे में है, अपने ही कमरे में, बाथरूम में या लिफ्ट में, तो भी उसे डर लग रहा है, तो भी एक, एक समस्या है, इसे फोबिया कहते हैं। किसी को भीड़ भाड़ से डर लगता है कि कहीं भीड़ में जाएंगे और कहीं मेरा दम घुटने लग गया, कहीं भगदड़ मच गई तो मैं कैसे भाग सकूँगा, तो ये भी एक समस्या है, इसे फोबिया कहते हैं। अब ये तो एक स्पेक्ट्रम है बीमारी का। दूसरा जो परेशानी है जिसे हम लोग ओसीडी बोलते हैं, ये आजकल के दिनों में काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। सो ओसीडी को बहुत अच्छे से समझने की ज़रूरत है। ओसीडी का तात्पर्य है obsessive compulsive disorder. Obsessive compulsive disorder का मतलब है कि एक ऐसे ऐसा विचार जो हमारे मन में न चाहते हुए अवांछित रूप से बार बार आता है। जैसे एक व्यक्ति को लगता है कि मेरा हाथ ठीक से साफ़ नहीं है, तो वो जाकर हाथ धोता है, लेकिन हाथ धोने के बाद भी उसका मन नहीं मानता है और उसे लगता है कि नहीं ये गंदा है और और बार बार साफ़ करने की आवश्यकता है। वो एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, दस बार, एक एक घंटे, दो दो घंटे तक हाथ साफ़ करता है। अगर वो नहाने जाता है तो दो दो तीन तीन घंटे तक नहा रहा है। ऐसा हम लोग अक्सर अपने क्लिनिकल प्रैक्टिस में देखते हैं, जब पेशेंट बोलते हैं कि अक्सर हम जब नहाने जाते हैं तो जब भी जाते हैं तो कम से कम दो घंटा, तीन घंटा, चार घंटा तक नहाते हैं और एक से दो टंकी तक पानी खाली हो जाता है। ज़रा सोचिए उनके मन की व्यथा। ये काफ़ी गंभीर समस्या है और उस व्यक्ति के मन में कितना ज़्यादा तनाव रहा होगा कि जो नहाने में समय हम लोग 10 से 15 मिनट व्यतीत करते हैं और वो तीन घंटा तक नहा रहे हैं। उनकी मनोव्यथा को समझने की ज़रूरत है। तो ये बीमारी है जिसे हम ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर बोलते हैं। इसी के साथ इसी तरह की और भी बीमारियां ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर में होती हैं। जैसे कुछ लोग हर चीज़ को सजा के रखना चाहते हैं, उन्हें ज़रा भी पसंद नहीं आता है कि कोई सामान इधर से उधर रखा जाए, ये समस्या है। और किसी को लगता है कि दरवाज़ा, खिड़की या गैस का नॉब ठीक से बंद नहीं है, अब उन्हें भी बार बार बंद करने की आवश्यकता होती है और वो बंद तो कर देते हैं लेकिन फिर वापस जाकर चेक करते हैं, फिर एक बार, फिर दो बार, फिर तीन बार, पर लगता है उन्हें कि शायद बंद नहीं है, ताला लगा देने के बाद भी बार बार चेक करते हैं। सो ये एक मानसिक बीमारी है, इसको समझने की ज़रूरत है, इसे ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर बोलते हैं। एक और जो गंभीर समस्या है जिसे गंभीर मानसिक बीमारी कहते हैं वो है साइकोसिस, या इसे लोग सिजोफ्रेनिया के नाम से भी जानते हैं। हालांकि साइकोसिस और सिजोफ्रेनिया दोनों थोड़े से अलग हैं, मतलब कि सिजोफ्रेनिया साइकोसिस का ही एक हिस्सा है, एक पार्ट है।
अब इसमें कुछ ऐसी विचित्र बातें होती हैं जो किसी भी व्यक्ति को थोड़ा सा टैबू या स्टिग्मा समाज के लोग उस पर लाद देते हैं। जैसे उनके व्यवहार में काफ़ी बदलाव आ जाता है, जैसे कुछ लोग बहुत ज़्यादा उत्तेजित हो जाते हैं, गाली गलौज, लड़ाई झगड़ा या मारपीट करने लग जाते हैं। तो एक समस्या ये है। इसमें दूसरी बात क्या होती है कि ऐसा वो क्यों करते हैं, क्योंकि उन लोगों को लगता है कि आसपास में कुछ लोग हैं जो कि मुझे नुकसान पहुंचाना चाहते हैं या मेरे पे नज़र रखते हैं या मेरे से बात आ, मेरे बारे में गलत गलत बातें फैलाते हैं। तो इस पर समस्या को डिल्यूज़न बोलते हैं। और इसी के साथ ही अगर व्यक्ति को लगने लगे कि अकेले में रहते हैं फिर भी उसे कुछ आवाज़ें सुनाई पड़ती पड़ती है और आसपास में आवाज़ देने वाला कोई नहीं होता है, तो इसे हेलुसिनेशन बोलते हैं। तो अगर इन सब समस्याओं को एक साथ देखा जाए तो इसे साइकोसिस कहते हैं। ये एक गंभीर मानसिक समस्या है, इसे समझने की ज़रूरत है और इसकी बिल्कुल इलाज करने की ज़रूरत है। काफ़ी हद तक इसका इलाज अभी मेडिकल फ्रेटर्निटी में, हमारे साइकेट्रिक फ्रेटर्निटी में अवेलेबल है, जिससे पेशेंट काफ़ी हद तक ठीक हो जाते हैं। सो, इस तरह की और भी कई समस्याएं हैं। जैसे एक समस्या अभी जो बहुत युवकों को बहुत ज़्यादा प्रभावित कर रही हैं वो है नशे की समस्या। नशे की जब हम लोग बात करते हैं तो क्या कोई व्यक्ति अगर एक दिन सिगरेट पी लिया, एक दिन खैनी खा लिया या एक दिन गांजा या भांग या शराब पी लिया तो क्या ये बीमारी है? नहीं। बहुत सारे ऐसे लोग दुनिया में हैं जो कि अक्सर कुछ न कुछ नशा का सेवन करते हैं, पर वो बीमारी नहीं है। बीमारी तब है जब इसका इतना ज़्यादा सेवन करने लगे लोग कि उसके बिना रहा नहीं जाए। अब उसके लिए दिन भर प्रयास करते रहें, जब भी वो छोड़े तो लगे कि नहीं मुझे बहुत दिक्कत हो रही है, तो इसको नशा बोलते हैं। सो सबसे खास नशा में जो शामिल होता है, जो हमें मानसिक तौर पर परेशान करता है, उसमें एक शराब है, दूसरा गांजा या भांग का नशा है और तीसरा अफीम का नशा है। ये तीन नशा जो है जो काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है, जिसको कि रोकने की आवश्यकता है। और उसके पहले रोकने का मतलब है कि सबसे इसकी शुरुआत सबसे पहले हम घर से करते हैं। अगर हमारे घर या आसपास में कोई भी इस तरह का व्यक्ति है जो नशे का शिकार है तो उसे साइकेट्रिक सेटअप तक लाने की ज़रूरत है, न कि उसे नशेड़ी जैसे शब्दों से उसको संबोधित किया जाए, क्योंकि ये एक बीमारी है। वो इतना मजबूर है कि वो छोड़ नहीं पा रहा है। तो इसके लिए डॉक्टर हैं, इसके लिए साइकोलॉजिस्ट हैं जो इन समस्याओं को समझते हैं और इन समस्याओं का निदान करते हैं। जब नशे की बात कर रहे हैं तो एक और समस्या जो अभी बहुत ही तेज़ी से फैल रही है वो है इंटरनेट एडिक्शन। इंटरनेट एडिक्शन यानी इंटरनेट से जुड़े हुए रहने की बीमारी। अब आप कहेंगे कि हमारे हमारे घर में तो सभी लोग फ़ोन का इस्तेमाल करते हैं, तो क्या फ़ोन का इस्तेमाल करना इंटरनेट एडिक्शन है क्या? जी नहीं, फ़ोन का इस्तेमाल हर लोग कर रहे हैं और वो एडिक्शन नहीं है। जैसा मैंने अभी कहा कि एडिक्शन तभी है जब एडिक्शन से जुड़ी उस जुड़ी हुई कुछ समस्याएं आने लग जाएं। जैसे अगर कोई व्यक्ति ज़रूरत से ज़्यादा समय तक फ़ोन पे यूज़ कर रहा है, अगर वो बहुत देर रात तक जाग रहा है, जब भी वो फ़ोन उसके पास नहीं होता है या इंटरनेट कनेक्शन नहीं होता है और उसे बेचैनी महसूस होने लग जाती है, अगर वो बार बार इंटरनेट यूज़ को लेकर के झूठ बोल देता है अपने परिवार वालों से, और अगर उसके साथ चिड़चिड़ापन हो, अगर उसके साथ बेचैनी हो या उसका मूड्स अप्स एंड डाउन हो रहा हो, जिसे हम लोग मूड स्विंग बोलते हैं, खाने पीने का भी ध्यान न रहता हो, उसको पढ़ाई, काम या रिश्तों का भी ख्याल नहीं रखता हो और अपना ज़्यादातर समय फ़ोन पर व्यतीत करता हो, तो इसे इंटरनेट एडिक्शन कहते हैं। अभी हाल में ही हमने देखा, हम लोग पूरे विश्व कोविड से के समस्या से जूझ रहे हैं, अभी तक जूझ रहे हैं। इसमें ज़्यादातर लोग हाउस बाउंड हो गए, मतलब घरों में कैद हो गए। उनके पास माध्यम फ़ोन और टेलीविज़न। तो फ़ोन एक ऐसा चीज़ है जिसे हम सब लोग हर दिन और हर पल अपने साथ रखते हैं, इसलिए ये ज़्यादा गंभीर समस्या है। नशे को आप दूर रखेंगे तो शायद पीने का इच्छा नहीं करेगा, उसे लेने का इच्छा नहीं करेगा। पर इसका क्या करें, ये जो हमारे साथ हमेशा हमारे पॉकेट में रहता है। तो ज़रूरत है इसके लिए उचित जानकारी की कि आखिर कैसे हम अपने सोने जागने के समय को निर्धारित कर सकते हैं, कैसे हम दिन में एक घंटा या दो घंटा पढ़ाई के समय में या काम के समय में फ़ोन से दूरी बना के रख सकते हैं। जो जिस समय में हम फ़ोन से दूरी बना कर के रखें, उस समय में या तो हम पढ़ाई करें या अपने परिवार या दोस्तों के साथ समय बिताएं। ये बेहद ज़रूरी है। अगर हम ऐसा करते हैं तो हम फ़ोन को यूज़ करेंगे, ना कि फ़ोन हमें यूज़ करेगा। इसमें सबसे ज़्यादा प्रभाव युवकों पर पड़ा है, क्योंकि युवक का मन जो नए नए अभी यंग होते हैं, उन लोगों के मन में क्यूरियोसिटी होती है, सब कुछ जानने की, सब कुछ सीखने की, सब कुछ देखने की। और ये जो क्यूरियोसिटी है सब कुछ जानने, सीखने और देखने की, यही हमें अपनी ओर खींचता है, मतलब यही इंटरनेट की तरफ खींचता है हमें। इससे खुद भी बचने की ज़रूरत है और इससे हमें अपने बच्चों को भी बचाने की ज़रूरत है। तो अगर हमें अपने बच्चों को बचाना है इंटरनेट एडिक्शन से, तो उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हम खुद को इंटरनेट या फ़ोन से थोड़ी सी दूरी बना कर रखें। ऐसा क्यों? बच्चे वही होते हैं जो हम होते हैं, बच्चे हमारा प्रतिरूप प्रतिरूप होते हैं। तो जो हम करेंगे, अगर एक बच्चे को लगेगा कि पापा मम्मी रात के 12 बजे तक फ़ोन चलाते हैं, तो उसे लगेगा कि ओके इट्स नॉर्मल, ये नॉर्मल है। मतलब 12 बजे तक रात तक फ़ोन चलाना कोई गलत बात नहीं है। अगर फ्री बैठे हैं घर में सभी लोग और घर में सभी लोग फ़ोन चला रहे हैं, तो उसे लगेगा कि ये तो नॉर्मल बात है।
वो यही सीखेगा। इसलिए बाद में अगर आप उसे कहेंगे कि नहीं नहीं फ़ोन रख दो, फ़ोन यूज़ नहीं करना है, तो उसे लगेगा कि ये कैसा कन्फ्लिक्ट है, ये कैसा विरोधाभास है, आप यूज़ कर रहे हैं और मैं यूज़ ना करूँ, क्यों ना करूँ। तो इस तरह का संदेश बच्चे के मन में जाता है। इसलिए अगर बच्चे बच्चों को फ़ोन से दूर रखना है तो सबसे पहले खुद को फ़ोन से दूरी बनानी होगी। इसके साथ ही कुछ और भी बच्चों की मानसिक समस्याएं हैं जिसे ऑटिज़्म बोलते हैं। ऑटिज़्म क्या है? ऑटिज़्म एक न्यूरो डेवलपमेंटल डिसऑर्डर है। मतलब जब बच्चा बड़ा होता है उससे संबंधित समस्या है। तो न्यूरो डेवलपमेंटल डिसऑर्डर में क्या होता है कि बच्चे जब आ, बड़े होने लगते हैं, दो साल, तीन साल, चार साल के, तब उसमें ये लक्षण दिखने शुरू हो जाते हैं। जैसे बच्चा गुमसुम रहता है, वो आँख मिला के बात नहीं करना चाहता है, लोगों के बीच में उठना बैठने में उसको दिक्कत होने लग जाती है, या उसके लैंग्वेज डेवलपमेंट में प्रॉब्लम हो जाती है। मतलब बच्चा ठीक से बोल नहीं पाएगा और कम्युनिकेट नहीं कर पाएगा, जो सबसे इम्पोर्टेंट है। सो ऐसे बच्चों को भी मानसिक स्वास्थ्य संस्थान में लाने की आवश्यकता है, जिससे कि उनका सही मार्गदर्शन दिया जाए। इसके अलावा और भी बच्चे की समस्याएं हैं जिसे attention deficit hyper activity disorder बोलते हैं। अब इसे शॉर्ट में एडीएचडी के नाम से जानते हैं। एडीएचडी क्या है? एडीएचडी में एक बच्चा है जो बहुत ही चंचल होता है, बहुत ही ज़्यादा चंचल होता है। क्लासरूम में बैठने के लिए कहेंगे वो नहीं बैठेगा। अगर प्लेग्राउंड पे गया है तो वो खेलने में उसका ध्यान कम और लोगों को तंग करने में उसका ध्यान ज़्यादा जाएगा। अगर वो पढ़ाई के लिए बैठा है तो दो दो मिनट में उसका ध्यान भटकेगा और वो यहाँ से वहाँ भागने का प्रयास करेगा या उठने का प्रयास करेगा या कोई और काम करने का प्रयास करेगा। अब अगर कंसंट्रेशन ही नहीं है, अटेंशन ही नहीं दे रहा है वो किसी पढ़ाई पर या किसी और काम पे, तो उसकी याददाश्त भी नहीं रहेगी, तो परीक्षा में, एग्जामिनेशन में उसके मार्क्स गिरते चले जाते हैं। पेरेंट्स या टीचर्स अक्सर ये समझ नहीं पाते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है। उसे तो लग रहा है कि बच्चा बदमाशी करता है, वो भाग जाता है, वो पढ़ता नहीं है, वो बहाने बनाता है। नहीं, वो बहाने नहीं बनाता है। उसका मन ऐसा है जो बार बार उसका सोच एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है, जिसके चलते वो पढ़ नहीं पा रहा है और जिसके वजह से उसमें फ्रस्ट्रेशन होता जाता है और वो फ्रस्ट्रेशन गुस्से के रूप में, टेम्पर टेंट्रम के रूप में बाहर दिखता है। और फिर परिस्थिति और तब बिगड़ती चली जाती है जब हम उसको फिर समझने का प्रयास नहीं करते हैं और फिर उसके साथ डांट फटकार या और चीज़ें करते हैं। तो पेरेंट्स को समझने की ज़रूरत है कि कोई भी बच्चा अगर कुछ अच्छा करता है उसे मोटिवेट करे, थोड़ा भी अच्छा करे तो उसे बहुत शाबाशी दे, और अगर कुछ भी उसका व्यवहार गलत हो तो उसे डांटे नहीं। सबसे पहले उसे समझाने का प्रयास करें कि आखिर ये काम ना करे तो क्यों ना करे, उसके क्या अच्छे और क्या बुरे परिणाम हो सकते हैं। अगर हम बार बार उसके अच्छे और बुरे परिणाम के बारे में बात करेंगे, अगर बार बार हम उसे समझाएंगे तो धीरे धीरे बच्चे समझने लग जाते हैं।
तो डांटने से बच्चे रेबेलियस हो जाते हैं, वो विरोध करने लग जाते हैं कि तुम्हें जो करना है करो, मैं तो ऐसा ही रहूँगा। इस चीज़ से बचने की ज़रूरत है। हमें बच्चों पर ख़ास ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि इस लॉकडाउन के समय में बच्चे ज़्यादा प्रभावित हुए हैं। बच्चों को समझ में नहीं आ रहा है था कि या आ रहा है कि आखिर स्कूल बंद क्यों है। बहुत सारे बच्चे जान भी रहे हैं कि स्कूल बंद क्यों है, पर उन उन्हें क्या करना चाहिए ये समझ में नहीं आ रहा है। तो ऐसे समय में बच्चों के साथ समय बिताएं, बच्चों को अच्छी किताबें ला कर दें, जो कहानियों की किताबें हैं। कुछ जो छोटे बच्चे हैं उनको पंचतंत्र की कहानियाँ जैसे हम लोग बचपन में पढ़ते थे, उस तरह की कहानियों को सुनाएं और उनको पढ़ने के लिए प्रेरित करें, जिससे कि वो कुछ सीख भी सकेंगे। अब जानने की कोशिश करते हैं कि अगर आपके आसपास में या हमारे आसपास में कोई ऐसा व्यक्ति है जिसके सोचने में के तरीके में या व्यवहार में या उसके भावनाओं में बहुत ही प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा है और पिछले कुछ दिनों से वो बिल्कुल अलग-अलग जैसा दिख रहा है, तो क्या करें? क्या उससे हम दूरी बना लें? क्या उसे कुछ ऐसे शब्द कहकर संबोधित करें जो उसे ख़राब लगे या उसके परिवार को ख़राब लगे? नहीं, ऐसे लोगों से बात करने की आवश्यकता है। उनसे बात करें, उनसे समझने का प्रयास करें कि आखिर समस्या क्या है। और अगर बात करने से समस्या हल हो जाती है तब तो बहुत ही अच्छी बात है, बात करनी चाहिए। लेकिन अगर लगता है कि समस्या हल नहीं हो रही है तो अपने आसपास के किसी साइकियाट्रिस्ट जो मानसिक रोग विशेषज्ञ होते हैं उनके पास ले जाकर उनकी परेशानी को समझने का प्रयास करें, क्योंकि ऐसी बहुत सारी परेशानियां हैं जो आम जीवन में लोग नहीं समझ पाते हैं और कहते हैं कि अरे इसको तो ज़्यादा सोचने की बीमारी है, इसको तो ज़्यादा सोचने की आदत है। ज़्यादा सोचने की बीमारी नहीं होती है, इसको ज़्यादा सोचने की आदत नहीं होती है। चूँकि वो मानसिक रूप से बीमार है इसीलिए वो ऐसा कर रहा है। जो डॉक्टर आपको बताएंगे कि इसके लिए क्या समाधान संभव है। समाधान की जब बात करते हैं तो दो तरह के समाधान जनरली डॉक्टर्स बताते हैं, एक तो दवाइयों के द्वारा और दूसरा है काउंसलिंग, जिससे टॉक थेरेपी। काउंसलिंग का मतलब है बातचीत के ज़रिए हम किसी के मन की भावनाओं को और उसको विचारों को बदलने का प्रयास करते हैं। तो ये डॉक्टर बताते हैं कि आखिर किस व्यक्ति को या किस मरीज़ को काउंसलिंग या थेरेपी की आवश्यकता है। जहाँ तक दवाइयों की बात है, दवाइयों के बात बारे में बताना चाहूँगा कि अक्सर पेशेंट ऐसे ऐसा पूछते हैं कि डॉक्टर साहब इसकी आदत तो नहीं लग जाएगी, डॉक्टर साहब इसकी ये तो नींद की दवाइयाँ हैं, कहीं ज़्यादा तो नहीं सो जाएंगे, काम तो नहीं कर पाएंगे, कहीं ज़िंदगी भर तो नहीं खाना पड़ेगा, कहीं लीवर किडनी या और कोई शरीर का अंग ख़राब तो नहीं हो जाएगा। याद रखिए, ज़्यादातर दवाइयों के, चाहे वो किसी भी विभाग का हो, कुछ ना कुछ साइड इफ़ेक्ट होता है। साइड इफ़ेक्ट से डरना नहीं है, लेकिन ज़्यादातर लोगों को कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। और मानसिक रोगों की दवाइयाँ ज़रूरत है, ना कि आदत।
जैसे किसी को हाइपरटेंशन है, किसी को डायबिटीज़ है, तो अगर एक डायबिटीज़ या हाइपरटेंशन का पेशेंट अगर ज़िंदगी भर दवाई खाता है या लंबे समय तक दवाई खाता है तो उसे हम आदत नहीं कर सकते हैं। वो उस बीमारी को कंट्रोल में रखने की ज़रूरत है। बिल्कुल वैसा ही मानसिक रोग के इलाज में भी लागू होता है। इसमें भी लगातार दवाई खाने की ज़रूरत होती है और आम तौर पर ज़्यादा समय तक दवाइयाँ चलती हैं। जहाँ तक रही बात नींद की दवाई का, तो नींद की दवाइयाँ कुछ ही दिनों के लिए दी जाती हैं। अगर हमें प्यास लगेगा तो हम पानी पिएंगे, अगर हमें भूख लगेगी तो हम खाना खाएंगे। उसी तरह से अगर हम नींद हमें नींद नहीं आएगी तो हम नींद की दवाई लेंगे। लेकिन ये कुछ ही समय तक दिया जाता है और डॉक्टर कुछ महीनों में या कुछ सप्ताह में उसे बंद भी कर देते हैं। तो बिल्कुल भी मानसिक रोग की दवाइयों से डरने की ज़रूरत नहीं है। ये हमारे और आपके मन को स्वस्थ रखने के लिए ही बनाई जाती हैं और ज़्यादातर लोग मानसिक बीमारियों में या तो ठीक हो जाते हैं या तो उनकी बीमारी कंट्रोल में रहती है। याद रखें, जितना जल्दी इलाज शुरू करेंगे फ़ायदा उतना ही ज़्यादा होगा। इसलिए अगर आपके आसपास में कोई ऐसा व्यक्ति दिखाई देता है जो जिस पे आपको लगता है कि आप कोई वो मानसिक रोगी हो सकता है या उसे समस्या हो सकती है, तो फ़ौरन उसे किसी आसपास के मानसिक रोग विशेषज्ञ के पास ले जाएं। अब बात करते हैं कि क्या मानसिक बीमारी हो गई है तब तो उसे हम इलाज करा सकते हैं, लेकिन क्या जो लोग बिल्कुल ठीक हैं वो अपने मानसिक स्वास्थ्य को कैसे ठीक रख सकते हैं? तो अभी सबसे पहले जो ज़रूरी बात है वो ये कि हमें अपनी दिनचर्या में बदलाव लाना होगा। जो लोग समय पर सो रहे हैं, समय पर उठ रहे हैं, वो ठीक है, लेकिन जो लोग देर रात तक जगते हैं और सुबह लेट से उठते हैं, उनके लिए ये उचित नहीं है। हमारे ब्रेन में एक बायोलॉजिकल क्लॉक होता है, मतलब एक घड़ी जो हमें हमारे ब्रेन को बताती है कि हमें कब सो जाना चाहिए। हम उस घड़ी से छेड़छाड़ कर रहे हैं। इसलिए ज़रूरत है कि हम समय पर सोएं, समय पर जगें, लेट नाइट तक जगने से बचें, समय पर खाना खाएं, सुबह का नाश्ता तो ज़रूर करें और वो भी समय पर। इसके अलावा अगर आप अपने जीवन में समय निकालकर आधा घंटा या एक घंटा मॉर्निंग वॉक, योगा, मेडिटेशन को अगर अपनाते हैं तो उससे आपका मानसिक स्वास्थ्य और ठीक रहता है। अपने लिए खाली समय ज़रूर निकालें। हमेशा काम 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 से काम नहीं चलता है। काम के समय से अलग हटकर आप खुद के लिए समय निकालें, अपने परिवार के लिए समय निकालें और अपने दोस्तों के साथ समय बिताएं। संतुलित खाना खाएं। खाने में हरी सब्जी, खाने में दाल, खाने में प्रोटीन युक्त पदार्थ ज़रूर लें। साथ ही थोड़ा बहुत दूध का सेवन करें और धूप में बिल्कुल बैठें। अगर आप धूप में नहीं बैठेंगे या हम नहीं बैठेंगे तो विटामिन डी की कमी हो जाएगी, जिससे भी एंग्जाइटी और डिप्रेशन जैसी समस्या को बढ़ावा मिलता है और कई सारे शारीरिक लक्षण भी आने शुरू हो जाते हैं।
तो इस तरह के कुछ टिप्स हैं जिससे कि हम स्वस्थ रह सकते हैं। और अगर कोई तनाव आ भी जाता है लाइफ में, हम लोगों को, हम लोगों के लाइफ में हमेशा कुछ ना कुछ तनाव रहेगा। तो अगर तनाव है तो उसे जल्दी से ठीक करने की ज़रूरत है। अब कहेंगे कि तनाव को ठीक कैसे करें, तनाव तो तनाव है, लेकिन ये हर किसी के जीवन में आता है। लेकिन तनाव को ठीक करने के कुछ उपाय हो सकते हैं कि हम अपने आसपास के लोग जिन, जिन्हें हमें लगता है, जिन्हें, जिन्हें, जिन पे हमें भरोसा है, हम उनसे बात कर सकते हैं, अपनी समस्या को शेयर कर सकते हैं और हो सकता है कि उनसे कुछ सॉल्यूशन भी मिल जाए जिससे भी तनाव कम हो सकता है। और महज शेयर करने से भी हमारे मन का बोझ हल्का हो जाता है। तो शेयर करना चाहिए। जब भी आप दुखी महसूस करें, जब भी आप बेचैन महसूस करें, जब भी आप उदास महसूस करें, आप अपने किसी के भी करीबी व्यक्ति से अपनी मन की बात ज़रूर कहें। बात करेंगे तो अच्छा लगेगा। आज मानसिक स्वास्थ्य दिवस है। मानसिक स्वास्थ्य दिवस यानी जागरूकता का दिन। तो अब चूँकि हम लोग बैठे हैं जिस जगह पे, वो है Bihar state legal services authority. तो ये जागरूकता फैलाने का काम कर रही है मानसिक स्वास्थ्य के बारे में। तो हम अब जानते, जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर भारतीय कानून ने क्या-क्या प्रावधान बनाए हैं मानसिक रोगियों की रक्षा के लिए या सही इलाज के लिए। प-, ऐसे तो पहले से ही भारत में, अ, मानसिक रोगियों के लिए नियम कानून बनाया हुआ था, लेकिन 2017 में एक बहुत ही बड़ा अमेंडमेंट किया गया और मेंटल हेल्थ केयर एक्ट या मानसिक स्वास्थ्य सेवा अधिनियम 2017 लाया गया, जो बिल्कुल राइट, राइट बेस्ड है। राइट मीन्स अधिकार, कि मानसिक रोगियों को आखिर क्या-क्या अधिकार मिलने चाहिए। मानसिक रोगियों को भी उतना ही अधिकार प्राप्त है जितना कि किसी शारीरिक रूप से बीमार रोगी को है। उसे वो हर चीज़ एक्सेस करने का अधिकार है कि कैसे वो अपना इलाज करा सके, वो कहाँ इलाज करा सके। उसके लिए एम्बुलेंस की सर्विसेज जैसे शारीरिक रोगियों को मिलती है, उसी तरह से मानसिक रोगियों को भी मिलनी चाहिए। उसे एडमिशन की सुविधा भी मिलनी चाहिए अगर उसे ज़रूरत है तो, और उसे लीगल एड की भी अगर जब आवश्यकता है तो वो भी उसे मिलनी चाहिए। इसका मेंटल हेल्थ केयर एक्ट में साफ-साफ वर्णन है कि अभी इस एक्ट के तहत में क्या करना है, मैं पहले वो बता दूं। इस एक्ट के तहत में सेंट्रल मेंटल हेल्थ अथॉरिटी होती है, स्टेट मेंटल हेल्थ अथॉरिटी होती है, डिस्ट्रिक्ट मेंटल हेल्थ अथॉरिटी होती है, जिसमें कि वहाँ के डॉक्टर्स, वहाँ के पेशेंट, वहाँ के पेशेंट के रिलेटिव्स और वहाँ के कुछ और लोग भी शामिल होते हैं। ये हर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे बनाया जाना है, जो अभी प्रक्रिया में है। हर स्टेट लेवल पर बनाया जाना है और सेंट्रल लेवल पर बनाया जाना है। अगर आपको कोई भी असुविधा या किसी भी मानसिक रोगियों को कोई भी परेशानी होती है, जहां लग रहा हो कि हमारे अधिकारों की रक्षा नहीं हो रही है या हमारा समुचित इलाज नहीं हो रहा है, तो वहां पे आप वैसी जगहों पर संपर्क कर सकते हैं। अन्यथा आप ऐसी जगहों पर बिहार State Legal Services Authority के पास भी आकर अपनी समस्या को रख सकते हैं और यहाँ से भी आप सलाह ले सकते हैं, जिससे कि आपको आपके अधिकारों के बारे में और कोई भी लीगल समस्या है उनके बारे में आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो मानसिक स्वास्थ्य हमारे लिए बेहद ज़रूरी है। मानसिक स्वास्थ्य के बिना हम अधूरे हैं। इनफैक्ट विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ ने भी अपने हेल्थ के परिभाषा में, स्वास्थ्य की परिभाषा में मानसिक स्वास्थ्य की चर्चा की है कि कोई व्यक्ति तब तक स्वस्थ नहीं है या हेल्दी नहीं है जब तक कि उसका शारीरिक रोग के साथ साथ मानसिक स्वास्थ्य ठीक नहीं है और वो समाज में अपना योगदान न कर रहा हो। तो अगर कोई व्यक्ति स्वस्थ है तो उसे शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से स्वस्थ होना चाहिए और समाज, परिवार या खुद के उत्थान के लिए आगे काम करना चाहिए, तभी हम उस व्यक्ति को स्वस्थ कर सकते हैं। तो आज की जानकारी आ, मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि इससे आपको कुछ जानकारी मिली होगी, जिससे कि आप आसपास के अगर कोई ज़रूरतमंद है जिन्हें कुछ किसी समस्या है, चाहे वो इलाज के लिए हो या लीगल एड के लिए हो, तो उनको आप मार्गदर्शन दे सकेंगे और खुद को या और अपने अपनों को मानसिक रूप से स्वस्थ रख सकेंगे और देश को देश को सुदृढ़ और समृद्ध बनाने में मदद करेंगे। धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया सर, मानसिक स्वास्थ्य के मुद्दों पर जागरूकता बढ़ाने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।